सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? आओ सीखे Hindi की कक्षा में हमारा आज का स्वर है अ। अ से अनार, अ से अनार। तो चलो बच्चों, स्वर अ को लिखना सीखते हैं। पेंसिल को बिंदु पर रखा, एक आधा गोला बनाया इस प्रकार से। अब एक और आधा गोला बनाया, थोड़ा आगे की तरफ ले गए। अब यहाँ पर पेंसिल को रखकर छोटी शिरोरेखा लगाई और एक सीधी रेखा लगाई। अब इस सीधी रेखा पर शिरोरेखा लगाई। ये है स्वर अ। अ। पेंसिल को बिंदु पर रखा, आधा गोला, एक और आधा गोला, थोड़ा आगे ले गए, छोटी शिरोरेखा, एक सीधी रेखा और सीधी रेखा पर शिरोरेखा। स्वर अ। अ से अनार, अ से अनार, अ से अमरूद। पेंसिल को बिंदु पर रखा, एक आधा गोला बनाया इस प्रकार से। अब एक और आधा गोला बनाया, ऊपर ले गए, छोटी शिरोरेखा, सीधी रेखा और शिरोरेखा। लेकिन ये हमारा स्वर अ गलत है। क्यों गलत है बच्चों? क्योंकि जब हम स्वर अ को बनाकर उसके ऊपर शिरोरेखा लगाते हैं ना, तो वो शिरोरेखा केवल हमें सीधी रेखा पर ही लगानी है। अगर आप पूरे स्वर पर शिरोरेखा लगा दोगे तो आपका स्वर अ गलत हो जाएगा। तो मेरे प्यारे बच्चों, इस बात का विशेष ध्यान रखना स्वर अ बनाते समय। पेंसिल को बिंदु पर रखा, एक आधा गोला, एक और आधा गोला, ऊपर ले गए, शिरोरेखा, सीधी रेखा और ऊपर शिरोरेखा, स्वर अ। तो मेरे प्यारे बच्चों, स्वर अ बनाते समय किस किस बात का ध्यान रखना है ये आपने सीख लिया है। अब आप सबकी बारी है सुंदर सुंदर स्वर अ बनाकर हमें दिखाने की। दिखाओगे ना मेरे प्यारे बच्चों? धन्यवाद मेरे प्यारे बच्चों।